अपनी सुंदरता को और निखारने के लिए आज ही हमारा चैनल BeautyExperts सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
बैंगन एक बहुत ही पौष्टिक सब्जी है, लेकिन कुछ लोग इसे बिना गुण वाली सब्जी मानते हैं। अगर आप भी उन्हीं लोगों में से एक हैं और बैंगन की सब्जी नहीं खाते हैं तो ये वीडियो आज आपके लिए है। बैंगन के गुण जानकर आपकी गलतफहमी दूर हो जाएगी। तो आइए जानते हैं बैंगन के गुणों के बारे में। सेहत से जुड़ी आपकी कई समस्याओं को दूर करने में बैंगन काफ़ी मददगार हो सकता है। कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करता है। बैंगन के सेवन से रक्त में कोलेस्ट्रॉल का स्तर गिरता है। इस तरह के प्रभाव का प्रमुख कारण है। बैंगन में पोटेशियम व मैग्नीशियम की मात्रा अधिक होती है। बैंगन की पत्तियों के रस का सेवन करने से भी रक्त में कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम किया जा सकता है। सिगरेट छोड़ने में मददगार। प्राकृतिक तरीके से सिगरेट छोड़ना चाहते हैं तो डाइट में बैंगन का सेवन अधिक करें। निकोटीन रिप्लेसमेंट थेरेपी के तहत इसमें मौजूद निकोटीन की सीमित मात्रा सिगरेट छोड़ने वाले लोगों के लिए काफ़ी मददगार हो सकती है। दांत का दर्द। बैंगन का रस दांत के दर्द में लाभदायक प्रभाव दिखलाता है। अस्थमा के उपचार के लिए बैंगन की जड़ें प्रयुक्त की जा सकती हैं। रक्त की कमी। आदिवासी चूल्हे पर भुने हुए बैंगन में थोड़ी सी शक्कर डालकर सुबह खाली पेट खाने की सलाह देते हैं। उनका मानना है कि ऐसा करने से शरीर में रक्त की कमी दूर हो जाती है। पेट की बीमारी में बैंगन का सूप तैयार किया जाए, जिसमें हींग और लहसुन भी स्वाद के अनुसार अगर मिला लिए जाएं और उसका सेवन किया जाए तो ये पेट फूलना, गैस, बदहजमी और अपच जैसी समस्याओं में काफ़ी राहत देता है। अच्छी त्वचा। बैंगन त्वचा को हाइड्रेट करता है और अंदर से नमी प्रदान करता है। तो अगर आपके बाल और त्वचा रूखे सूखे हैं तो आप बैंगन खाना शुरू कर दीजिए। वेट लॉस। बैंगन चर्बी को जलाता है और कैलोरी को कम करता है। इसमें फाइबर होता है जिसको खाने से पेट भर जाता है और जल्दी भूख नहीं लगती, जिसके कारण हमारा वजन कम हो जाता है। कैंसर से बचाव। इसमें एक ऐसा तत्व पाया जाता है जो कि शरीर में कैंसर की सील से लड़ने में सहायक होता है। अगर आप हर रोज़ बैंगन खाएंगे तो आपका शरीर कैंसर से लड़ने के लिए मजबूत हो जाएगा। खासकर पेट के कैंसर से लड़ने में ये सहायक होता है। दिल के लिए धमनियों की दीवारों में कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम हो जाता है, यहाँ तक कि खून की नसों में भी खून ठीक प्रकार से बहने लगता है। मधुमेह से लड़े।
हाई फाइबर और कम कार्बोहाइड्रेट्स के तत्व होने के कारण ये मधुमेह रोगियों के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इसको नियमित खाने से आपका शुगर लेवल कम होगा। लेकिन याद रखिएगा कि सब्जी बनाते समय इसका डंठल व्यर्थ समझकर फेंकना नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें पौष्टिक तत्वों की मात्रा अधिक होती है और अधिक दिनों तक रखे या सूखे हुए बैंगन अच्छे नहीं होते, इसीलिए इन्हें दो या तीन दिनों से अधिक फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। आग पर भुने हुए बैंगन पचने में बिल्कुल हल्के और पाचन शक्ति बढ़ाने में हेल्प करते हैं। ये अपच को दूर करते हैं। मध्यम आकार के बैंगनों को सब्जी में प्रयोग में लाना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे बैंगन खाने के चौंका देने वाले फ़ायदे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.